दोस्तों, मेरा नाम प्रीति है। मैं the community library project में लाइब्रेरियन हूँ। दुनिया सबकी में आप सभी का स्वागत है। मैं आज आपको प्रथम बुक की एक कहानी सुनाने जा रही हूँ जिसका नाम है So Jao Tinku. इसको लिखा है Preethi Nambiar ने। इसमें चित्र बनाए हैं Sonal Goyal और सुमित सखूजा जी ने और इसका अनुवाद किया है Arti Smit ने। दोस्तों, जब हम सब रात के अंधेरे में सो रहे होते हैं तो आपको क्या लगता है, कोई ऐसा भी होता है जो जाग रहा होता है? क्या आपके साथ कभी ऐसा हुआ है कि आपको नी रात में नींद नहीं आ रही हो और आप कुछ ढूंढने निकल पड़े हों? हम्म तो ये कहानी भी एक टिंकू की है। एक टिंकू जिसे रात के अंधेरे में नींद नहीं आ रही होती है और वो निकल पड़ता है कुछ ढूंढने। तो देखते हैं वे क्या ढूंढने निकलता है और क्या उसे मिल भी पाता है। खूबसूरत चांदनी रात थी, सारे पशु सो रहे थे, सिर्फ टिंकू जागा हुआ था। मुझे नींद नहीं आ रही है अम्मा, टिंकू फुसफुसाया। लेकिन अम्मा ने उसकी बात सुनी ही नहीं। वह गहरी नींद में थी। वह दाएं मुड़ा फिर बाएं मुड़ा। उसने कंबल ओढ़ा फिर उतार फेंका। वह पेट के बल लेटा फिर चित हुआ। इधर उधर करवटें बदली पर नहीं, वह सो ही नहीं पाया। वह उठा और निकल पड़ा। वह जानना चाहता था कि रात में उसे कौन मिल सकता है। आपको क्या लगता है रात के अंधेरे में कौन मिल सकता है? ऊपर आसमान में टिंकू ने चांद देखा। सफ़ेद जगमग करता गोल चांद जो मुस्कुराता हुआ उसे देख रहा था। वह बहुत खुश हुआ। रात बहुत सुंदर है, टिंकू ने सोचा। हम्म मुझे भी लगता है रात मुझे बहुत ही सुंदर लगती है और चांद को देखना तो बहुत ही सुंदर। हम्म दूर पेड़ पर पत्तों के बीच टिमटिमाती रोशनी दिखी। वह रोशनी कैसी? वह चकित हुआ। एक छोटी सी रोशनी उड़ती हुई उसके पास आई। मैं जुगनू हूँ, जुगनू ने कहा। मैं अंधेरे में चमकता हूँ। हम्म जुगनू दोस्तों एक कीड़ा होता है जो आ, जो सितारे की तरह होता है और वो रात के अंधेरे में चमकता है। क्या तुम मेरे दोस्त बनोगे? टिंकू ने पूछा। हाँ बनूंगा, जुगनू बोला। एक पंछी उड़ता हुआ आया, पेड़ की शाख पर उल्टा लटक गया।
तुम कौन हो भाई? टिंकू ने पूछा। मैं चमगादड़ हूँ, उसने कहा। मैं रात के अंधेरे में देख सकता हूँ। क्या तुम मेरे दोस्त बनोगे? टिंकू ने पूछा। हाँ बनूंगा, चमगादड़ बोला। पीछे झाड़ियों में कुछ सरसराहट हुई, कोई छिप रहा था। रुको रुको, तुम कौन हो? टिंकू ने पूछा। मैं एक लोमड़ी हूँ, लोमड़ी ने कहा। मैं रात को टहलने निकलती हूँ। क्या तुम मेरी दोस्त बनोगी? टिंकू ने पूछा। हाँ बनूंगी, लोमड़ी बोली। एक पेड़ से दो चमकती आंखें उसे घूर रही थी। ये कौन है? तुम कौन हो? टिंकू ने पूछा। मैं उल्लू हूँ, जवाब आया। मैं रात को अपने भोजन की तलाश में निकलता हूँ। क्या तुम मेरे दोस्त बनोगे? टिंकू ने पूछा। हाँ ज़रूर बनूंगा, उल्लू बोला। झी झी, वहाँ झी झी की आवाज़ गूंजी। ये आवाज़ कैसी? टिंकू चारों ओर देखने लगा। मैं एक झींगुर हूँ, झींगुर बोला। जब अंधेरा हो जाता है मैं झी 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 झनकार सी आवाज़ निकालता हूँ। क्या तुम मेरे दोस्त बनोगे? टिंकू ने पूछा। हाँ बनूंगा, झींगुर बोला। टिंकू और उसके दोस्त हंसे और उछले कूदे। वे इधर से उधर लुढ़के तब तक कि टिंकू को उबासी आने लगी। वो बहुत थक गया था। मुझे नींद आ रही है, अब घर जाना है, टिंकू बोला। वह घर लौटते समय बहुत खुश था कि उसने आज बहुत से नए दोस्त बनाए थे। दोस्तों, आपको कैसा लगता है नए दोस्त बनाकर? वह अपनी अम्मा से कसकर लिपट गया। उसने फुसफुसाते हुए कहा, रात अकेली नहीं होती है अम्मा, रात में बहुत से अद्भुत जीव मिलते हैं। दोस्तों, आपको क्या लगता है, रात अकेली होती है? ये कहानी पढ़ने के बाद तो मुझे बिल्कुल भी नहीं लग रहा है। हाँ, अम्मा बोली, तुम्हारे रात के दोस्त रात को ही अपना काम करते हैं। वे रात को ही खाते हैं और खेलते हैं। वे दिन में आराम करते हैं। तुम अब सो जाओ, नींद तुम्हें ताकत देगी ताकि कल तुम अपने दिन के दोस्तों के साथ खेल सको। और सो जाओ मेरे प्यारे बच्चे। तो दोस्तों, आपको क्या लगता है, नींद सही में हमें ताकत देती है? मुझे तो लगता है, क्योंकि मैं सोने के बाद बहुत ज़्यादा एनर्जेटिक महसूस करती हूँ और मैं अपने काम को भी बहुत अच्छे से कर पाती हूँ।
चमकीली गोल गोल चांद पूरी रात चमकता रहा। उसकी शीतल चांदनी चारों ओर बिखरी थी और खर्र खर्र खर्राटे लेता सोया टिंकू। हम्म दोस्तों, तो कैसी लगी आपको ये कहानी? और आपको क्या लगता है रात के अंधेरे में और कौन कौन से जानवर होते हैं जो जाग रहे होते हैं? क्या आप कुछ जानवरों के नाम पता लगा सकते हैं? आपको मेरी कहानी सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।